नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत स्वागत है Career Bit की फैमिली में। यदि आप उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण हो सकती है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सोमवार दिनांक 18 मई 2020 को एक अहम बैठक करते हुए कैबिनेट ने यह फैसला लिया है कि अब उत्तर प्रदेश में नए पद सृजित नहीं किए जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, विभाग में रिक्त पदों पर समायोजित किया जाएगा। वर्तमान वित्तीय वर्ष में विभागों द्वारा नए पदों का सृजन नहीं किया जाएगा। दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि कोरोना की वजह से आर्थिक स्थिति पूरी तरीके से बिगड़ चुकी है और इसीलिए अब खर्च को घटाने के लिए उत्तर प्रदेश शासन द्वारा यह फैसला लिया गया है कि अब इस वित्तीय वर्ष में, यानी कि इस वर्ष कोई भी नई शिक्षक भर्ती नहीं आने जा रही है, या फिर शिक्षक भर्ती ही नहीं, किसी भी विभाग में आपको कमी चांस है कि इस वर्ष कोई नई भर्ती देखने को मिले। दोस्तों, इसमें कोई भी आश्चर्य की बात नहीं है। मैं आपको पहले से भी सूचित कर रहा था कि कोरोना प्रकोप की वजह से, आर्थिक स्थिति बिगड़ने की वजह से इस वर्ष बहुत ही मुश्किल है कि कोई नई शिक्षक भर्ती आए और उसी के अनुरूप अब उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा भी फैसला लिया गया है। तो अब आपके मन में प्रश्न जरूर आ रहा होगा कि अब कब तक भर्ती आ सकती है। तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश में 2022 में विधानसभा के चुनाव होने हैं। तो दोस्तों, चुनाव से पहले एक बार फिर से बड़ी शिक्षक भर्ती आ सकती है और ये भर्ती आपको 2021 के मिड से लेकर के 2021 लास्ट के बीच में देखने को मिल सकती है। आपका क्या कुछ कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।